नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप स्वागत है आपका अच्छी टिप्स यूट्यूग चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा माथे पर हल्दी का तिलक लगाने के फायदे ना भी पर हल्दी का तिलक लगाने के फायदे दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं हम अक्सर अपने माथे पर कुमकुम का चंदन का तिलक लगाते हैं सनातन धर्म में माथे पर तिलक लगाना एक अच्छी बात है इससे हमारी भगवान के प्रती रूची बढ़ती है किसी भी धार्मिक महोचसव में भी माथे पर तिलक लगाया जाता है अब हम कुमकुम और चंदन का तिलक तो माथे पर लगाते ही हैं लेकिन क्या आप जानते हैं हल्दी का तिलक भी लगाया जासकता है जी हाँ हल्दी का तिलक भी लगाया जासकता है तथा हल्दी का तिलक लगाने से मनुष्य को फायदा भी होता है अगर आप हल्दी का तिलक लगाने के फायदे जानना चाहते हैं तो हमारा यह वीडियो अंत तक जरूर देखे माथे पर हल्दी का तिलक लगाने के फाइदे माथे पर हल्दी का तिलक लगाने के कुछ फाइदे निनलिखित है माथे पर हल्दी का तिलक लगाने से सिरदर्थ की समस्या से छुटकारा मिलता है माथे पर हल्दी का तिलत लगाने से हमारी आर्थिक परिस्थिती में सुधार होता है तथा हमें धन की प्राप्ती होती है हल्दी में एंटी बायोटिक तत्व पाए जाते है इस वजह से माथे पर हल्दी का तिलत लगाने से हमारे चहरे पर निखार आता है तथा हमारा चहरा शुद्ध होता है धार्मिक मान्यता के अनुसार माथे पर हल्दी का तिलत लगाने से हम काफी सारे संकट से बच जाते हैं तथा हल्दी का तिलत लगाने से ग्रहों को भी शांती मिलती है माथे पर हल्दी का तिलक लगाने से मनुष्य की उदासी दूर होती है तथा मनुष्य हमेशा उत्साह में रहता है व्यक्ति अपना कार्य उत्साह के साथ करता है तथा कार्य उत्साह के साथ करने से कार्य में सफलता भी जल्दी मिलती है माथे पर हल्दी का तिलक लगाने से दिमाग शांत होता है तथा मानसिक बीमारियों के बचाव में भी काम करता है माथे पर हल्दी का तिलक लगाने से व्यक्ति के मनुबल और आत्म विश्वास में व्रिध्धी होती है नाभी पर हल्दी का तिलक लगाने के फायदे अगर किसी की इम्यूनिटी कमजोर है तो नाभी पर हल्दी का तिलक लगाने से फायदा होता है इसके लिए आप रात को सोते समय नाभी पर हल्दी का तिलक लगा सो जाए और सुभा अच्छे से धो लीजिए यह उपाय नियमित रूप से करने से कुछ ही दिनों में Immunity मजबूत हो जाती है अगर आपके पेट में कब्ज या अपच के कारण सुजन आ गई है तो रात को सोते समय हल्दी और नारियल तेल मिक्स करके नाभी पर तिलक करे यह उपाय करने से पेट की सुजन में आपको राहत मिलेगी महिलाओं को पीरियर के दौरान असहनिय दर्द का सामना करना पड़ता है अगर किसी महिला को पीरियर के दौरान दर्द होता है तो नाभी पर हल्दी का तिलत लगाने से पीरियर दर्द से छुटकारा मिल सकता है अगर किसी का पाचनतंत्र कमजोर है या फिर खाना खाने के बाद जल्दी पच्टा नहीं है तो ऐसे में पाचनतंत्र संबंधित समस्या से छुटकारा पाने के लिए नाभी पर हल्दी का तिलत लगाना चाहिए इससे कुछ ही दिनों में आपका पाचनतंत्र ठीक हो जाता है सर्दी के मौसम में हमें काफी सारी वाइरल बीमारी हो जाती है यह सब इंफेक्शन की वजह से होता है तो इंफेक्शन से बचने के लिए नाभी पर हल्दी का तिलत लगाना चाहिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद